राधे राधे। सब्सक्राइब कीजिए सुनीता खोकर चैनल को, बेल आइकन दबाइए, कान्हा जी की वीडियो की नोटिफिकेशन पाइए।
राधे राधे, Sunita Knitting में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम देखिए, ये हमारी फ्लावर dress है। ये देखिए छोटे छोटे हमने फूल बनाए हुए हैं, ये देखिए किनारे पे, और ये पत्तियाँ बनाई हुई है। बेस कलर हमारा वाइट है और ये हमने दो से तीन नंबर कान्हा जी के लिए dress बना के तैयार करी है। ये all size, यानी कि आप हर साइज़ का इसको बना सकते हैं। देखिए यहाँ से यहाँ अगर आप इतनी बना के छोड़ देते हैं, आगे नहीं बनाते, तो ये आपकी जीरो से एक नंबर कान्हा जी के लिए हो जाती है। इसके बाद हमने दो रो बढ़ाई है, तो ये देखिए इस तरीके से आप जितना रो इसका बढ़ाते रहेंगे आपकी dress उतनी ही बड़ी हो जाएगी। बनाने का तरीका जैसा भी हम बनाएंगे सेम है, चाहे छोटी हो dress या बड़ी हो। choli मेरे मैं जो इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन पे डाल दूंगी, वहाँ पर आप जो है हर साइज़ की जो है choli देख सकते हैं। तो बनाने का तरीका बहुत आसान है। आपने choli पहले बनाई है तो आपको सिर्फ घेरा ही बनाना पड़ेगा। तो ये हम choli बना के हमने रखी हुई है छोटी सी, उसके बाद हम ये नीचे का पूरा घेरा बनाएंगे। इसके लिए हमने जो है तीन कलर का ऊन लिया है, ये देखिए, और बारह नंबर के क्रोशे से हम इसको बनाएंगे, 2.75 mm। तो इससे हम इस dress को बनाने वाले हैं। तो मुझे उम्मीद है आपको पसंद आएगी। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। ये देखिए हमने छोटी सी choli बना रखी है। ये हमारे दो नंबर कान्हा जी के लिए हमने choli बनाई हुई है और इसको हम dress को पूरा फ्रंट ओपन बनाएंगे। तो यहाँ से हम खुला छोड़ देंगे, ये हमारा इधर से घूमकर इधर जाएगा और इधर से घूमकर इधर आएगा और यहाँ से हम इसको आपस में जोड़ेंगे नहीं, क्योंकि फ्रंट ओपन पहनाने में इजी होती है। तो काफ़ी लोग कहते हैं कि भी हमें फ्रंट ओपन dress बनाना है, तो फ्रंट ओपन में कुछ नहीं होता, आपको बस यहाँ से जोड़ना नहीं है और यहाँ से ही वापस आपको मुड़ना है। तो यहीं से मैं वापस जाऊँगी। तो ये देखिए हमारी कोई भी साइज़ की, ये all size में डिज़ाइन है, इसमें आपको कोई भी choli आपको आती है अपने कान्हा जी के लिए, वो choli बना लीजिए। उसके बाद नीचे जो है सिंपल आपको घेरा बनाना है और लाइट, मतलब जैसे मैंने बताया लास्ट में हमारा जो है डिज़ाइन बनेगा। तो आपको जैसा भी आसान तरीका हो कोई आपको, या वीडियो पे आप मेरे देख सकते हो, मैंने काफ़ी डिज़ाइन बनाए हैं। तो सिंपल जो है हम एक घेरा बना के तैयार कर लेंगे। सिंपल घेरे में क्या होता है, जैसे हमने यहाँ से दो चेन बनाया, यहीं से वापस चले गए और हर चेन में से जैसे शुरू की फर्स्ट रो में हम हर एक चेन में से दो दो स्टिच ले लेंगे। जैसे ये तीन सॉरी दो चेन लिए, इसको भी हम ऐसे गिन लेते हैं, दो स्टिच हो गई, तो इससे हमारा घेरा जो है बढ़ जाता है। तो ये देखिए हर चेन में से हम दो दो बार डबल क्रोशिया लेते हैं और उसके बाद सेकंड रो में एक छोड़ कर लेते हैं, फिर दो छोड़ कर लेते हैं। जैसे मैं पहले हमेशा बनाती हूँ, आप लोगों ने बनाया होगा।
तो जिसको नहीं आता मैं डिस्क्रिप्शन पे दे दूँगी, वहाँ से इस मतलब कि ड्रेस का घेरा बना सकते हैं। तो पहले हम इस तरीके से घेरा बनाकर तैयार कर लेते हैं। ये देखिए दो दो स्टिच मैंने ली है। तो देखिए हमने हर एक में से दो दो बार डबल क्रोशिया ले लिया। मैं आपको एक चीज़ और बताना चाहती हूँ, एक कमेंट आया था मेरे पास में कि जो choli के नीचे कितनी स्टिच होती है ये आप बताइए। जैसे मैंने अभी आपको नहीं बताया, मैं आपको एक चीज़ बता देती हूँ। जितनी मेरी नेक के अंदर, जैसे ये मैंने सोलह नेक का जो है, सॉरी सोलह चेन का मैंने शुरू किया था, तो यहाँ पर भी मेरी सोलह ही होती है, तो उसी हिसाब से मैं बढ़ाती हूँ। मैंने एक दो तरह की चोलियाँ बनाई है, तो आपको जो आसान और अच्छी लगे आप बना लीजिए। मैं इसी ड्रेस के नीचे डिस्क्रिप्शन पे सारी चोलियों के जो है साइज वगैरह डाल दूँगी। तो ये हमने देखिए अब हर एक में से दो दो मतलब कि स्टिच ले लिए, तो ये देखिए इस तरीके से हमारा घेरा बढ़ता है। तो इसी तरीके से हम फिर से यहाँ से वापस हो जाएंगे, क्योंकि हम फ्रंट ओपन बना रहे हैं, बैक ओपन जो भी आपको पहनाना है। तो यहाँ से फिर से हमने इस तरीके से वापस हो गए। फिर से फर्स्ट चेन में हम डबल क्रोशिया ले लेंगे। तो जैसे हमने हर एक में से दो दो बार लिया, इस बार हम एक चेन छोड़कर, ये देखिए इस चेन में हमने एक बार लिया, उससे अगली चेन में हम दो बार ले लेंगे। ऐसे हमने जो है अपना घेरा बढ़ाना है। अगर आपको थोड़ा सा लगता है कि नहीं हमारा घेरा बहुत ज़्यादा हैवी बन रहा है, हल्का करना है, तो आप इसकी जगह एक की जगह दो स्टिच, लेकिन शुरू में जो है हम इसी तरीके से बनाते हैं। उसके बाद जो हमारा, हम जैसे एक है ये हमारा, तो गैप जो है बढ़ता जाएगा, यानी कि एक से चेन की बजाय दो हो जाएंगी, एक एक, यानी कि ये दूसरी चेन पे हमने डबल लिया, फिर तीसरी पे लेंगे, अगली रो में चौथी पे लेंगे, ऐसे एक एक बढ़ाते हैं। लेकिन अगर आपको लगता है कि नहीं हमारा घेरा बहुत ज़्यादा हैवी बन रहा है, हमें हल्का बनाना है, तो आप जो है एक की बजाय दो के बाद तीन के बाद ऐसे यानी कि अपने हिसाब से ये स्टिच को बढ़ाकर फिर आगे भी आप डबल ले सकते हो। जैसे मेरे को अभी इतना हैवी नहीं लग रहा है, देखिए इस तरीके से मैंने रख के देखा, तो मैं अभी एक चेन छोड़कर दूसरी में डबल ले रही हूँ, तीसरी रो में मैं दो चेन छोड़कर इसमें लूँगी। लेकिन अगर मुझे हैवी लगता है तो मैं तीन के बाद चौथी में भी डबल ले सकती हूँ। तो ये थोड़ा सा हम अपने ऊन का भी हाथ का सबका फ़र्क होता है। देखिए अभी मेरा कोई ज़्यादा हैवी नहीं है, तो इसलिए मैंने ये देखिए इस तरीके से रख के देखा है मैंने। तो अभी मैं पहले मैंने डबल हो गया, जैसे दो चेन लिया, फिर एक के बाद डबल लिया, फिर एक के बाद मैं फिर डबल लूँगी, यानी कि एक छोड़कर मैं डबल लूँगी। इस तरीके से मेरे को जितना बड़ा अपना घेरा बनाना उतना मैं बढ़ा लूँगी। तो पहले मैं अपना पूरा कान्हा जी का जितना घेरा मैं बना लेती हूँ, बाद में मैं बताऊँगी आपको कैसे कैसे मैंने बढ़ाया है। तो ये देखिए हमने पूरा घेरा बना लिया है और ये आगे से देखिए इस तरीके से खुला बनाया है। इसको फ्रंट ओपन आप बना सकते हो, बैक की तरफ भी आप इसको खुला कर सकते हो। तो ये पहनाना कान्हा जी को बहुत अच्छा रहता है। जैसे हम यहाँ तक हाफ ओपन बना देते हैं, पहना वो भी सकते हैं, लेकिन अगर आप ड्रेस के ऊपर ड्रेस बना रही हो, यानी कि समर ड्रेस के ऊपर आप गर्म ड्रेस बना रही हो, तो आपको ये ज़्यादा ईजी रहेगी, यानी कि खुली ड्रेस। इसमें आराम से जो है कान्हा जी को दिक्कत नहीं होगी, फटाक से ऐसे आप पहना सकते हैं।
तो ये घेरा मैंने कैसे बनाया ये मैं आपको बता रही हूँ। जैसे मैंने बताई दो से तीन नंबर कान्हा जी के लिए बनाई है ड्रेस मैंने। तो इसमें जब भी आप जैसे एक नंबर कान्हा जी के लिए आप घेरा बनाते हैं तो एक, दो, तीन सिर्फ़ रोब आपके लिए बहुत रहती है। या फिर आप ज़्यादा से ज़्यादा चार, ये जैसे ये मैं डिज़ाइन बना रही हूँ, इसमें आप चार रो बना लीजिए। अभी मैंने इसमें एक, दो, तीन, चार, पाँच रो बनाई है तो ये दो से तीन नंबर कान्हा जी के लिए बनाई है। तो घेरा बहुत ज़्यादा हमें हैवी मतलब कि आगे तक नहीं बनाना, क्योंकि बहुत अच्छा नहीं लगता। या फिर आपको अच्छा लगता है तो आप बना सकते हो, ऐसा नहीं कि मुझे अच्छा नहीं लगता तो आपको भी अच्छा नहीं लगता, क्योंकि हम कहीं जैसे आसन पे बिठाते हैं तो ड्रेस नीचे की तरफ़ गिरता है, या तो आप आसन के हिसाब से ड्रेस बना लीजिए। आप जैसे भी कान्हा जी को अच्छे से जैसे आप देखिए बिल्कुल जो है choli के हिसाब से हमारा ड्रेस बिल्कुल इतना दो से तीन नंबर कान्हा जी के लिए बिल्कुल अच्छे तरीके से ये हमारा डिज़ाइन बन चुका है और इसके बाद हमारा एक रो और बनेगी जो डिज़ाइन की बनेगी तो उससे घेरा और बड़ा हो जाएगा। तो ये दो से तीन नंबर कान्हा जी के लिए हमने एक, दो, तीन, चार, पाँच रो बनाया है। तो जैसे आपका नंबर बढ़ जाता है, यानी कि आपका चार नंबर कान्हा जी के लिए तो आप एक रो और बढ़ा दीजिए, पाँच के लिए एक और रो, यानी कि हर नंबर में आप एक एक रो बनाते जाइए तो उससे आपका जो है घेरा बड़ा हो जाएगा। बनाने का सेम तरीका जब आपकी choli बन जाए, किसी भी साइज़ की है तो ये देखिए मैंने पहले बताया था आपको हर एक में से मैंने दो दो स्टिच ली है। फिर जब मेरी सेकंड रो आई तो देखिए मैंने यहाँ दो लिया है, जैसे यहाँ किनारे पे दो लिया, फिर एक चेन में से एक लिया, फिर दो लिया, यानी कि एक चेन छोड़कर दूसरी में से मैंने डबल लिया। तो ये दो रो हो गई। तीसरी में मैंने क्या किया, तीसरी, ये देखिए यहाँ पर डबल लिया तो एक, दो, तीन, तीसरी चेन में से डबल लिया। चौथी रो में यहाँ पर जैसे डबल लिया मैंने तो एक, दो, तीन, चार, चौथी चेन में से मैंने डबल लिया। ऐसे हमारा जो है बढ़ता गया है। जैसे मैंने यहाँ पर, ये देखिए यहाँ पर डबल लिया तो एक, दो, तीन, चार, पाँच, पांचवी चेन में से डबल लिया। जब आप इससे बड़ी रो आगे इसको बड़ा करोगे घेरे को तो आप जो छठी चेन में से डबल लोगे, फिर सातवीं में से जैसे जैसे आपका घेरा बढ़ेगा आप इस तरीके से जो है बीच का गैप बढ़ाते रहेंगे। तो ये हमारा इस तरीके से बढ़ गया है, बन गया, सॉरी। अभी मैं यहाँ से कट कर दूंगी क्योंकि मेरे को वाइट कलर का काम नहीं है। और यहाँ पर हम आउटलाइन लगाएंगे जो भी नीचे की तरफ, तो ये मैं बाद में करूँगी। तो अब हम अपना ग्रीन कलर, जैसे आपको अगर लाइट कलर अच्छा लगता है, डार्क लगता है, जो भी आपको अच्छा लगे, जैसे मैं डार्क कलर का लगाती हूँ, तो ग्रीन कलर से हम पहले बनाएंगे। तो चलिए अब हम हरा कलर अपना लगा लेते हैं। तो ये मैं आपको एक चीज़ और बता देती हूँ, जैसे आपकी जीरो नंबर कान्हा जी की ड्रेस है तो एक, दो, तीन, तीन रो आप बनाएंगे तो चौथी पे ये डिज़ाइन बनाकर आप ड्रेस को ख़त्म कर दीजिए, क्योंकि ड्रेस बहुत छोटी होती है तो उसमें हम ज़्यादा डिज़ाइन नहीं डाल सकते हैं। जैसे जैसे आपकी ड्रेस बड़ी होती जाएगी तो आप इस डिज़ाइन को डबल कर सकते हो, यानी कि एक किनारे पर और एक बीच में, जिससे ये ड्रेस जो है और भी हैवी लगेगी। तो किनारे का तो मैं डालूंगी, तो आपको अगर छोटे कान्हा जी के लिए ड्रेस बनानी है तो आप किनारे पे डालकर इस ड्रेस को ख़त्म कर दीजिए। अगर आप बड़ी बनाएंगे तो एक दो रो छोड़कर तीसरी, ये यानी कि यहाँ से देखिए एक दो तीन, तीसरी की यहाँ ऊपर किनारे पे आपको ये डिज़ाइन डालना है।
तो हम ड्रेस को इस तरीके से रख लेते हैं और अपना धागा यहाँ पर तीसरी रो में लगा देते हैं। ऊपर से ये देखिए एक दो तीन, यहाँ पर हम किनारे पे अपना धागा लगाएंगे। तो आपको एक चीज़ और मैं दिखाती हूँ कहाँ हमने स्टिच लेनी है। देखिए आप जब जैसे हम चेन के अंदर लेते हैं, ये देखिए डबल क्रोशिया यहाँ पर भी हर जगह आपको ये दिखाई देंगे होल। तो जैसे हमने यहाँ पर भी ये ऊपर डबल क्रोशिया लिए तो ये देखिए होल दिखाई देते, इसको आपको इस तरीके से स्टिच लेना है। ये देखिए अलग से दिखते हैं इनको आपको, यानी कि ये जो हमारे होल है ये इनको गिनना आपने इस तरीके से। देखिए अलग से दिख जाते हैं, यानी कि जहाँ हमने स्टिच ली है ठीक उसके नीचे। तो ये जो इन दोनों के बीच में जो आपको दिखाई देता है धागा, यहाँ से हमें अपना डिज़ाइन डालना शुरू करना है। तो यहाँ किनारे पे हम पहले अपना धागा जो है लगा लेते हैं। ये देखिए इस तरीके से हमने धागा लगा लेना है। नोट बांध दिया हमने। इसको हम बाद में जब आउटलाइन करेंगे तो ऐसे दबा लेंगे जिससे ये, ये देखिए अब हम यहाँ से शुरू करेंगे। देखिए ऊपर से हम इस तरीके से हमें जाना है। तो ये देखिए मैंने जैसे आपको बताया है यहाँ पर हमने धागा लगा लिया, ये जो स्टिच है ये देखिए ये किनारे का पे है और ये देखिए इस तरीके से हमने क्रोशिया लेना है। तो यहाँ से हम इस तरीके से तीन चेन बनाएंगे पहले, एक दो तीन, और इसी में से हम एक बार और डबल क्रोशिया लेंगे, एक दो, एक चेन लेंगे और फिर से यहीं पर हम एक डबल क्रोशिया और एक और डबल क्रोशिया। तो देखिए हमारा कुछ इस तरीके से आ गया है। अब यहाँ पर हम दो चेन लेंगे, एक दो, ये हमने शुरू किया। अब यहाँ पर देखिए इस तरीके से एक, ये ऊपर से आप गिन लीजिए, यहाँ तो हमने किनारे पे ले लिया, एक दो तीन और ये चौथी, यहाँ पर हम इस तरीके से क्रोशिया डालेंगे और सेम हम यहाँ पर डबल क्रोशिया लेंगे। तो धागा इस तरीके से पहले लगा घुमा लेते हैं और यहाँ से हम डबल क्रोशिया लेंगे, एक दो, एक चेन और फिर से दो बार डबल क्रोशिया। एक ही जगह से हमने चारों बार डबल क्रोशिया लिया है, ये देखिए, और फिर से एक चेन दो चेन। तो ये देखिए इस तरीके से आएगा हमारा। फिर गिनेंगे एक दो तीन चार, ये देखिए आप चाहे तो ये देखिए हम ऐसे ले रहे हैं, ये देखिए, या आप इस तरीके से फोल्ड करेंगे तो अलग से आपको ये देखिए दिख जाएगा।
तो ऐसे हमने पूरा राउंड ले लेना है। दो बार डबल क्रोशिया, एक चेन और फिर दो बार डबल क्रोशिया, एक और ये दो, फिर दो चेन और फिर गिनेंगे स्टिच। ये देखिए यहाँ पर हमने लिया एक, ये देखिए यहाँ पर लिया अलग से दिखाई दे जाएगा, जैसे आपने यहाँ लिया तो एक, या आप होल इस तरीके से गिन लीजिए, जैसे एक दो तीन चार, तो यहाँ पर हमने लेना है। यहाँ पर फिर इस तरीके से ये देखिए ऐसे क्रोशिया हमने डाला और अपना इसी होल में से जो है स्टिच ले लिया। दो बार डबल क्रोशिया, एक चेन और फिर दो बार डबल क्रोशिया। और उसके बाद दो चेन, ये चार हो गए, फिर एक दो चेन और फिर से गिना हमने, ये देखिए एक दो तीन चार, तो चौथी इसमें से हम फिर से इसी तरीके से धागा घुमाया और डबल क्रोशिया। तो आप देखिए कुछ हमारा इस तरीके से आ रहा है। तो ऐसे हम पूरा राउंड ले लेंगे। तो ये देखिए हमारा कुछ डिज़ाइन ऐसे आया है और सेम हम यहाँ पर भी पहले बना लेते हैं, फिर रेड का काम लास्ट में करेंगे। तरीका यही है, डबल क्रोशिया दो बार, एक चेन, डबल क्रोशिया दो चेन और चौथी चेन में से हमने इस तरीके से बनाया। तो यहाँ पर भी हम सेम इसी तरीके से बनाएंगे। यहाँ से शुरू करेंगे, फिर एक दो तीन चार चौथी चेन में बनाएंगे, फिर एक दो तीन चार फिर चौथी चेन में बनाएंगे। इसी तरीके से हम यहाँ पर भी बनाएंगे। तो यहाँ पर फिर से अपना धागा लगा लेते हैं। ये देखिए यहाँ से लगाया हमने धागा और एक दो तीन चेन बनाया और इसी चेन में से ये डबल क्रोशिया। तो इस चेन को गिनते तो ये हमारी दो स्टिच हो गई हैं। फिर यहाँ पर एक चेन और फिर इसी चेन में से दो बार डबल क्रोशिया। तो सेम हम रिपीट करेंगे, दो चेन और ये देखिए एक दो तीन चार चौथी चेन में से ये फिर से डबल क्रोशिया। तो ऐसे ही हम यहाँ पर भी पूरा राउंड ले लेंगे। तो देखिए हमारी ड्रेस कुछ ऐसी नज़र आ रही है। तो ये दोनों राउंड हमने बना लिए। अब हम यहाँ पर फ्लावर बनाएंगे। तो ये हमारी पत्तियाँ हैं, देखिए जो हमने बीच में एक चेन ली, यहाँ पर हमारा फ्लावर बनेगा, यहाँ हर उसमें पत्ती के बीच में ऐसे यहाँ पर बनेगा। सेम तरीका है दोनों तरफ बनाने का। तो हम रेड कलर लगा लेंगे।
तो ये देखिए हम अपना रेड कलर लगा लेते हैं। इन दोनों पत्तियों के ठीक बीच में हमने रेड कलर यहाँ पर लगाना है। तो यहाँ पर अपना इस तरीके से हम जो है किनारा, ये देखिए आप यहाँ पर चाहे तो इस तरीके से बांध दीजिए जिससे ये खुले ना। तो यहाँ हम छोटे छोटे फ्लावर बनाएंगे। ये देखिए यहाँ से ये क्रोशिया डाला, पहले हमने यहाँ पर तीन चेन बनाई, उसके अलावा फिर से हमने तीन चेन बनानी, यानी कि टोटल हम छः चेन बनाएंगे। ये छः चेन बना ली हमने। तो ये नीचे से एक दो तीन तीसरी चेन या ऊपर से तीसरी चेन, तो एक दो तीन तीसरी चेन में से हम यहाँ पर क्रोशिया ऐसे डालेंगे और ये स्लिप स्टिच, छोटा सा यहाँ हमने हुक बना दिया। और फिर सेम यहीं से जहाँ से हमने दोनों ये जो बीच का हिस्सा है पत्ती का हमारा, यहीं से डबल क्रोशिया लेंगे। ये डबल क्रोशिया लिया हमने, फिर से तीन चेन, एक दो तीन, और ये देखिए यहाँ से बिल्कुल जहाँ से हमने तीन चेन लिए, ये ठीक यहाँ से हमने स्लिप स्टिच ले लेनी है। ये देखिए इस तरीके से। तो ये ऐसे गोल गोल हमारी किंगरी लेस में भी हम बनाते हैं पहले, इसी तरीके से हमारा ये फ्लावर बनेगा। फिर से हम डबल क्रोशिया लेंगे। जब भी हम डबल क्रोशिया लेंगे उसके बाद तीन चेन लेंगे और ठीक ये देखिए यहाँ से जब आप ऐसे पकड़ के खींचेंगे तो ठीक आपको ये होल दिखाई दे रहा होगा, यहाँ से आपको स्लिप स्टिच लेनी है। तो तीन बार हमने ले लिया, एक दो तीन, ये देखिए, और चौथी बार भी हम डबल क्रोशिया लेंगे, लेकिन यहाँ पर अब हम तीन चेन नहीं लेंगे। ये हमारा छोटा सा फूल बन गया है। अब हम दो चेन लेंगे और इन दोनों के बीच में ये जो हमारी दो चेन है यहाँ पर हम सिंगल क्रोशिया ले लेंगे, फिर दो चेन लेंगे और अगली पत्ती के बीच में सेम फ्लावर इसी तरीके से बनाएंगे। ये देखिए डबल क्रोशिया, एक दो तीन चेन, और ये देखिए होल दिखाई दे जाता है। आप ऐसे खींचोगे तो अलग से आपको ये होल दिखाई देगा। यहाँ से ये स्लिप स्टिच, छोटा सा हुक बनाया। तो ये हमें तीन बार रिपीट करना है। डबल क्रोशिया, तीन चेन, स्लिप स्टिच यहाँ से, और फिर से डबल क्रोशिया, और तीसरी बार फिर से तीन चेन, और ये देखिए तीन चेन बनाया और फिर से हमने यहाँ से किनारे से ये स्लिप स्टिच।
और फिर डबल क्रोशिया चौथी बार, लेकिन उसके बाद हम दो चेन लेंगे और अगला यहाँ पर हम सिंगल क्रोशिया लेंगे बीच में और फिर दो चेन लेंगे और अगली पत्ती में सेम फ्लावर बनाएँगे। देखिए इस तरीके से हमारे छोटे छोटे फूल बन जाएँगे। और ऐसे हमने ये देखिए पूरा राउंड ऐसे बनाना है और ऐसे हम ऊपर की तरफ़ बनाएँगे। तो ये हमारे इस तरीके से बहुत हैवी जो है घेरे के किनारे पे फूलों की एक बेल सी बहुत सुंदर लगेगी। तो ऐसे हम बना लेते हैं दोनों तरफ़, इस तरफ़ भी और इधर भी। ये देखिए हमने अंदर वाली जो है रो में फ्लावर पूरे बना दिए है। अब हम बाहर वाली में बनाएँगे और चाहे तो आप इसी तरीके से भी छोड़ सकते हो। तो ये आपका जैसे छोटे कान्हा जी की तो आपकी इतनी ड्रेस इस तरीके से बन के दिखाई देगी। और जैसे जैसे आप ये लेयर ज़्यादा लगाते रहेंगे तो आपकी बहुत हैवी ड्रेस बड़े कान्हा जी की बन जाएगी। तो ये डिज़ाइन आप अपने हिसाब से कमियाँ ज़्यादा लगा सकते हैं। तो हम दो लेयर लगा रहे हैं, एक हम लगा चुके हैं, अब एक हम किनारे पे भी इसी तरीके से फ्लावर बनाएँगे। ये देखिए हमारे फ्लावर बन गए हैं। पहले हमने इधर जो बीच वाली थी वो बनाया, फिर हमने किनारे वाले बनाया। अब यहाँ पर हमारा लास्ट फ्लावर बना है। अब यहीं से इसी जो रेड कलर से हम इसी तरीके से आउटलाइन करते ऊपर चले जाएँगे। ये देखिए इस तरीके से यहाँ पर हमने तीन ये बना लिए अपनी। अब ये देखिए फिर यहाँ पर हम इस तरीके से डबल क्रोशिया लेंगे। ये देखिए यहाँ से किनारे से ये हमने यहाँ पर डबल क्रोशिया ले लिया, एक चेन ले लेंगे और ये देखिए नीचे वाले फ्लावर को भी हम इसी तरीके से यहाँ पर ऐसे रख देंगे और यहाँ से हम इधर को मुड़ जाएँगे और यहाँ से हम सिंगल क्रोशिया करते हुए आगे की तरफ़ जाएँगे, क्योंकि अब हम सिंगल क्रोशिया की आउटलाइन करेंगे। देखिए इस तरीके से यहाँ से घूम गए। ये देखिए हमने यहाँ से थोड़ी सी गोलाई कर दी है और इस फूल को भी हम ये देखिए यहाँ से सीधे ऐसे दबाएँगे और इसको यहाँ पर इसको भी इसी तरीके से कवर कर लेंगे। देखिए और नीचे से ऐसे, यानी कि इसको दबाते हुए हमने जाना है। ये देखिए इस तरीके से, ये देखिए दोनों ले रही हूँ मैं, ऐसे करते हुए हम सिंगल क्रोशिया करेंगे जिससे कि ये हमारी फ्रिल फ्रिल जो है दोनों इस तरीके से सेट हो जाए। और इसी से हम आगे की तरफ़ जाते हुए देखिए हमने सिंगल क्रोशिया किया है। ये जो डबल क्रोशिया की स्टिच होती है इसमें से हम दो दो बार सिंगल क्रोशिया करेंगे, एक और ये दो, फिर आगे चले जाएँगे एक और ये दो। तो ऐसे हम आउटलाइन करते हुए, ऐसे नेक पे करते हुए यहाँ से सेम इन दोनों को भी इसी तरीके से दबाते हुए यहाँ पर हम ख़त्म कर देंगे। और ऐसे हम बाजू में भी सिंगल क्रोशिया से आउटलाइन कर लेंगे।
ये देखिए ड्रेस हमारी बनके तैयार हो गई है। आप इसको हर साइज़ का बना सकते हो। तो आपने देख लिया होगा, जितनी आपकी ये जो गोलाई बढ़ती जाएगी उतना ही आपका घेरा बढ़ता जाएगा। सेम तरीका है, बड़ी ड्रेस हो या छोटी ड्रेस हो। choli मैं जो डिस्क्रिप्शन पे डाल दूँगी, जहाँ से आप हर साइज़ की choli देख सकते हो। मैंने दस नंबर तक choli जो है बनाई हुई है। तो आप इस तरीके से choli बनाकर, बनाने का तरीका सेम है, फ्लावर का तरीका सेम है, सब कुछ सेम है। आप हर साइज़ में इसको बना सकते हो। और ये देखिए चेन की मैंने एक डोरी बना दी है, जो कि यहाँ पर कमर पे हम इसको अंदर से ये जो है कमर वाली साइड से हम इसको डाल देंगे और यहाँ पर आराम से कान्हा जी को आप पहना सकते हो। तो मुझे उम्मीद है आपको ये ड्रेस पसंद आई होगी और बहुत ही आसान ड्रेस है, बहुत मुश्किल ड्रेस नहीं है। और ये देखने में जितनी भारी लग रही है, बनाने में बिल्कुल ये देखिए कितनी हल्की है, बहुत मोटी ड्रेस नहीं है। देखिए बहुत ही लाइट वेट की मैंने ड्रेस बनाई है। तो आप आसानी से इस तरीके की सुंदर सुंदर कलर की, सुंदर सुंदर फ्लावर की आप अलग अलग कलर की जो है ड्रेस बना सकते हो। तो मुझे उम्मीद है आपको ये ड्रेस पसंद आई होगी। पसंद आई तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। राधे राधे।